सुल्तानपुर से बड़ी खबर बड़ी खबर सुल्तानपुर से आ रही है जहां अधिवक्ता आजाद एहमत की हत्या के मामले में संतोष यनक कारवाई ना होने से अधिवक्ताओं का गुस्सा फूट पड़ा है तीन दिनों बाद इमामले में कारवाई ना होने से नाराद अधिवक्ताओं ने जम कर प्यदर्शन किया और मुक्यमंत्री को संबोधित ग्यापन डियम को सौपा इतना ही नहीं अधिवक्ताओं ने मांग की है कि म्रता का अधिवक्ताओं की पत्नी और नौजाद बच्चे को सुरक्षा इलाज और समुचित देखमाल की विवस्था करवाई जाए इसके साथ हिम्रता का अधिवक्ताओं को 50 लाग का मौवजा और सरकारी नौकरी देने की मांग भी की गई है फिलहाल स्पी ने भी आरोपी सिराच और 25,000 का इनाम खोशित कर दिया है सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल न्यूस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं और हाँ खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें